अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपके लिए butter chicken की रेसिपी लेके आए हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मशहूर butter chicken की रेसिपी और बहुत ही टेस्टी बनेगी, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करना है, चैनल को हमारे सब्सक्राइब भी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने 600 ग्राम बोनलेस chicken लिया है और chicken के जो थोड़ा सा मोटे पीस हैं उनको हमने इस तरीके से कट कर लिया है। अच्छे से chicken को हमने धुल के साफ़ करके ले लिया है। नींबू के पानी में हमने इसे आधे घंटे के लिए भिगो दिया था और उसके बाद हमने इसे अच्छे से धुल के साफ़ कर लिया और इस तरीके से देखिए हमने कट लगा दिया है। और इसमें शामिल कर रहे हैं हम 250 ग्राम दही। मसालों में हमने तीखा लाल और कश्मीरी लाल आधा आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा लिया है और एक चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है। आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हमने यहाँ पे गरम मसाले का पाउडर लिया है। यहाँ पे चाट मसाला हमने लिया है आधा चम्मच, एक चम्मच नमक और एक एक चुटकी हमने काली और सफ़ेद मिर्च का पाउडर लिया है। थोड़ी सी कसूरी मेथी है और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च है और ज़ीरा पाउडर हमने लिया है आधा चम्मच। सभी चीज़ों को हम इसमें मिला देंगे और इसमें हम निचोड़ेंगे एक नींबू का रस और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए कलर थोड़ा सा कम लग रहा था तो कलर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए हमने इसमें थोड़ा सा कलर भी डाल दिया है। फूड कलर हमने इसमें रेड वाला डाला है और अभी हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला ही नहीं, जो कि सबसे ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे दो चम्मच भर के हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अदरक लहसुन का पेस्ट पहले डालना था, हम भूल गए थे, तो हमने यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करके अच्छे से मिक्स कर दिया और इसे हम रात भर के लिए रख रहे हैं। अगर टाइम नहीं हो तो एक घंटे के लिए रख दें और इसे फ्राई कर लेंगे हम। और यहाँ पे देखिए हमने तीस काजू और तीस बादाम लिया है। इसे हम आधे घंटे पहले भिगो देंगे और उसके बाद हम इसे बहुत ही अच्छा बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। अगर आप कम क्वांटिटी में बना रहे हैं, हमने 600 ग्राम chicken लिया है तो इस हिसाब से हमने 30-30 लिया है। अगर आपको कम डालना हो तो आप कम भी डाल सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया है और इसमें हम थोड़ा सा बटर भी डालेंगे। butter chicken है तो बटर हर जगह यहाँ जाएगा, तो हमने थोड़ा सा बटर भी डाल दिया है और इसमें हम इसके मसाले फ्राई करने वाले हैं। देखिए हमने एक पाव प्याज जिसको कि हमने मोटा सा रफली सा काट लिया है, इसमें हम इसे फ्राई करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, बस प्याज को हमने नरम करना है, हल्का सा कलर देना है और नरम करना है क्योंकि हमें इसे पीसना है। बहुत ज़्यादा गोल्डन भी नहीं करना है, लेकिन प्याज को हमें एकदम बिल्कुल नरम कर लेना है, पका लेना है। तो थोड़ी देर तक प्याज को फ्राई करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके का कलर हुआ है अभी। तो हम इसमें 250 ग्राम टमाटर शामिल कर रहे हैं। चार बड़े साइज़ के टमाटर को हमने यहाँ पे देखिए रफली कट करके शामिल कर दिया है और इसे भी हम इस तरीके से थोड़ा सा भून लेंगे कि टमाटर भी थोड़ा सा नरम हो जाए। और अब इसमें हम शामिल कर रहे हैं एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा हमने यहाँ पे आधे चम्मच से भी थोड़ा कम हमने ज़ीरा पाउडर डाला है और एक चुटकी हमने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाला है। सभी चीज़ों को मिक्स करके हम अच्छे से भून लेंगे।
थोड़ी देर तक भूनने के बाद हम इसमें शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट की हमारे पास रखा हुआ था इसलिए हमने शामिल कर दिया है, वरना इसमें लहसुन और अदरक जब आप प्याज भूनते हैं उस टाइम पे डाल सकते हैं, वो ज़्यादा बेहतर होता है। और यहाँ पे पाँच सब्ज़ मिर्चों को देखिए बीच से हमने तोड़ कर शामिल कर दिया है इसमें और इसे भी थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके हम यहाँ पे ढक्कन लगाने वाले हैं। ढक्कन लगा के हम इसे पाँच मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद चेक करते हैं हमारे मसाले तैयार हो गए हैं कि नहीं। माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त खुशबू अभी से आ रही है। बटर और मसालों ने मिलकर काफ़ी अच्छी खुशबू फैलाई हुई है। तो देखिए यहाँ पे हमने अच्छे तरीके से इसको मिक्स करके बंद कर दिया है। बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं। ठंडा करके हम इसे पीस लेंगे। मसाला जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम फटाफट से अपना टिक्का बना लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पैन हमने लिया है और उसमें हमने बटर डाल दिया है। बटर में हम जब टिक्का बनाते हैं तो काफ़ी टेस्टी बनता है। तो आज हम butter chicken का टिक्का बना रहे हैं तो बटर ही में बना रहे हैं। वैसे टिक्का जब भी बनाएं बटर में बनाएं तो उससे बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए देखिए ये हमने रात भर रखा था, वैसे आप एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो फटाफट से चलिए अब हम अपना टिक्का भी बना लेते हैं। यहाँ पे जितनी पीस आसानी से आ रही है उतनी हम रख लेंगे और हम सेक लेंगे इसे अच्छे से। देखिए हमने इतनी पीस रख ली है और इसे हम एक साइड से फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। थोड़ा सा आँच को हम तेज़ रखेंगे ताकि पानी जो निकले वो जल जाए। तीन मिनट के बाद हमने साइडों को चेंज कर दिया है। पानी देखिए काफ़ी कम है। तो साइडों को चेंज करने के बाद हम एक मिनट तक सिर्फ पकाएंगे और उसके बाद हम ढक्कन लगाने वाले हैं। एक मिनट पकने के बाद हमने ढक्कन लगा दिया है। पाँच से छः मिनट हम ढक्कन लगा के पकाएंगे ताकि हमारा chicken बहुत अच्छे से गल जाए और बहुत ही अंदर तक पक जाए। तो देखिए यहाँ पे छः मिनट हो चुका है, chicken गल भी गया है, पानी खुश्क भी हो गया है। तो यहाँ पे हमको कोई डाट वगैरह नहीं लगाना है। तो हम इस तरीके से इसे हम अच्छा सा ग्रिल करेंगे। हमने ग्रिल ले लिया है और इस पर हमने सभी chicken को रख लिया है और इस तरीके से हम ग्रिल करने वाले हैं। ग्रिल करते हुए आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी भी लगा दिया करें तो इससे बहुत ही अच्छी खुशबू और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। दोनों साइडों से जब हम इस तरीके से इसे ग्रिल करेंगे तो हम थोड़ा-थोड़ा घी इसके ऊपर लगाते जाएंगे और इसे हम ग्रिल करते जाएंगे। बहुत ही अच्छा सा कलर, बहुत अच्छी खुशबू, बहुत ही अच्छा टेस्ट, सब कुछ बहुत ही अच्छे से हो जाएगा। तो इस तरीके से दोनों साइडों से अलट पलट करके हमने अच्छे से ग्रिल कर लिया है और इसे अब हम निकाल लेते हैं। इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। butter chicken में छोटे-छोटे टुकड़े बहुत अच्छे लगते हैं। और इधर देखिए हमारे मसाले भी ठंडे हो गए हैं। इसमें हमने एक प्याली दही शामिल की है और मसालों को बहुत ही अच्छा बारीक सा हम पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरीके से हमने बारीक सा पेस्ट बना लिया है। तो अब चलिए फटाफट से हम बनाना भी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कढ़ाई में हम तेल डाल रहे हैं और उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे बटर। एक चम्मच हम यहाँ पे बटर डाल रहे हैं और जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो चार जवे लहसुन, जिसको कि हमने बहुत ही बारीक कट कर लिया है, उसको शामिल कर रहे हैं। और बस थोड़ा सा ये पकने लगा है तो इसमें हम अपने पिसे हुए मसाले जो कि अभी हमने पीसे हैं उसे शामिल कर देते हैं।
और इसे हम दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा तेल वगैरह छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। दो मिनट तक हमने इसको पका लेना है। और इसी मिक्सी में हम फटाफट से अपना काजू बादाम जो कि हमने भिगो के रखा था उसे पीस लेते हैं। देखिए पकने लगा और यहाँ पे काजू बादाम भी हमने पीस लिया है, तो इसे भी हम शामिल कर देते हैं। और फिर इसी के बाद हमको chicken शामिल करना है। chicken जो कि हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है उसे भी शामिल कर देते हैं। थोड़ा सा कैमरा ऑन नहीं था इसलिए क्लिप मिस हो गई है। chicken के छोटे टुकड़े करके देखिए इसमें हमने शामिल कर दिए हैं। देखिए कुछ इस तरीके के टुकड़े हैं और इसे हम थोड़ी देर तक भूनेंगे। देखिए कितनी क्रीमी, कितनी खूबसूरत सी हमारी ग्रेवी लग रही है। तो इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कमाल की लगेगी। नमक का आपने ध्यान रखना है। हमारे चैनल पे आपको बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी रेसिपीज़ मिल जाएंगी, तो आप हमारे चैनल का विजिट कर सकते हैं और आई बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे chicken अंगारा की रेसिपी देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने दो से तीन मिनट तक चला के इसे भून लिया है अच्छे से। इसमें हम शामिल करेंगे कसूरी मेथी एक चम्मच के करीब, उसे शामिल करके अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इस पर ढक्कन लगाएंगे पाँच मिनट के लिए। और आँच को बहुत ही लो कर देंगे क्योंकि यहाँ पे काजू बादाम वगैरह का पेस्ट है, तो आँच हमने अगर ज़रा भी तेज़ रखी तो बहुत ही जल्दी से जल जाएगा, इसलिए आँच को हमने बहुत ही धीरा रख के पकाना है और कवर करके ही पकाना है। देखिए काफ़ी छिटक रहा है। माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त खुशबू है, जैसे ही कवर खुला है इतनी ज़बरदस्त खुशबू, और देखिए कितना खूबसूरत एकदम बना है। हमारी ग्रेवी ने तेल और मक्खन वगैरह भी छोड़ दिया है, तो यहाँ पे बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। यहाँ पे हमने थोड़ी सी देखिए मलाई शामिल कर दी है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे फ्रेश क्रीम भी शामिल कर सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा बटर भी हमने एंड में शामिल कर दिया है और बिल्कुल अब बन के तैयार हो चुका है। आँच को हमने बंद कर दिया है। तो चलिए सर्व करते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत सी, कितनी प्यारी सी हमारी रेसिपी तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी बनी है, यकीन मानिए आप बनाएंगे तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। जब भी आप बनाएं तो अपना फीडबैक हमें ज़रूर दिया करें। आपका कमेंट करना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत ही प्यार से दरख्वास्त है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना है। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर लेना है ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को अजर अजीम दे, आप लोगों के रिज़्क में उम्र में बरकत अता फरमाए, आप लोगों की ज़िंदगियों को खुशियों का गहवारा बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी ही किसी टेस्टी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।